कर दो कर हम बात करते हैं ना मतलब वर्चुल दुनिया की तो मज़ा यार तक उसका लगी आता है विकॉज आप अपने रियल वर्ल्ड से कट जाते हो और कहीं दूर निकल जाते हो और ऐसे में आज हमारे पास में एक चश्मा है जिसका नाम है एक्स रियल ये काफ़ी इंटरस्टिंग यूनीक स्टाइल का वी आर ग्लासेज वाला पूरा सिस्टम है आज आप इस वीडियो देखते हैं लाइक हो शेयर करते हुए हम इसी को अन्बॉक्स करते हैं एक्स रियल एर यहां पर इसका नाम है और देखते हैं क्याकर इसमें VR का या AR का कितना ज्यादा और कितना convenience के साथ में मज़ा मिलने वाला है नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप देख रहे हैं टेखनीकल घुरू जी चलिए शुरू करते हैं यहां पर काफी इसकी बेसिक सी पैकेजिंग है और VR headset अगर इस छोटी सी पैकेजिंग में आजे तो लगता है किया डेफिनेटली कुछ तो यूनीक काम हुआ है और यहां पर काफी सिंपल से इसका डिजाइन है अगे तो मोमें वी ओपन इट हमारे पास में यह कुछ यूजर मैंवल्स वार हैं क्लीनिग क्लॉथ यहां पर आर पास में एंड्रियल एयर का यहां चोटा था केस यहां मतलब लूक्स क्वाइट कॉम्पाक्त हमारे पास में कुछ एक्स्ट्रा वो है आपके नोस पोर्ट क अगे तो दीज आर दग्लासेज यह आपके लिए बहुत ही इंट्रस्टिंग यह नो अगलने वाला है और अगर दिखते हैं खोलके तो नीचे हमारे पास में साइड में अगर देखेंगे तो यह एक यूस्ब केबल है और काफी इंट्रस्टिंग काफी एक तरफ से ना यह यूस्ब केबल ऐसे तेडी है तो यह जो तेडी केबल है यह सीधा आपके इन ग्लासेज में लगने वाली है और यह ऐसे कनेट हो जाएगा और जो दूसरे एंड उसको आप अपने डिवाइस में लगाने वाले हैं लेकिन गाई अगर आप देखो कि यहां पे तो दीज आर ग्लासेज पहनते हो तो कुछ ऐसा लगता है विच इस वेरी काने फिनो लेकर नॉर्मल ग्लास अगर आपने पहना है वेफेरर शेप के जो आते हैं तो यह वही स्टाइल है हमारे पास में यहां पे स्पीकर्स भी हैं बटन्स भी हैं काफी एडवांस एटवी को दूसरों इसे पूरा कटाव तो आप इसके आगे अगर इसको अटाच कर लोगे तो इत बिकम्स कंप्लीट ब्लाक आउट लेट सी हाव इस दिस एक्स्रियल एयर तो गाइस दिखो ऐसा है यह इनो एक्स्रियल वाला एयर का सिस्ट्म मतलब आपने जब पहना है तो आपको ऐसा फील नहीं होता है कि आपने बड़ा सा कोई वी आर हेड़ सेट पहना है जब एक पहना है तो अगर आपको चाहिए एक जब आपने को सामने से अपने इस पहना है और मजए की बाद अभी जब मैं इस पहन रहा हूं तो मेरे सामने श्क्रीन भी आएगा और मुझे आसपास की दुनिया बिल्कुल कलियर दिखरे जसे की पर चश्मे के थूरू केवल इसको लगाना है और इसके उपर लगाते ही अब क्या होगा अब कोई लाइट मेरी आँखो तक नहीं पहुंचेगी और जैसे में इसको बंद कर लिया नाओ इफ I wear it तो आप देखोगे येस, now it's complete blackout मेरे लिए सामने के दरफ से, हाँ, साइड से lights आ रही है तो ऐसा नहीं है कि मेरेको बिलकुल अंधेरा मिल रहा है बट अगर आपको चाहिए तोड़ ऐसा, you know, privacy वाला महौल तो आप इसको use कर सकते हो वैसे privacy की बात जहां तक है कि, no, it's not easy to be honest to figure out कि भाई, कोई इसके अंदर क्या देख रहा है अगर वो बिना इसके भी देखेगा ना तो unless कोई दम नजदीक जाके आपका screen पर कुछ देखे, nobody would know कि आपके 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 समने क्या चल रहा है तो privacy बाइब उसे अच्छी चीज़ है अच्छी बात ही है कि इस glass के अंदर कोई अलग से battery charging कोई हंजट नहीं है आपने इसको पहन लिया, पुछ ऐसा अब ये जो section है, ये end आप अपने phone में plug कर सकते हो, आप laptop में भी लगा सकते हो phone अगर है आपने gym में रखा है या कि बैठे हो तो मतलब इस very easy to plug अब क्या होता है कि आपका जो phone है, उसका screen basically mirror हो जाता है, तो आपको जो है वो screen बड़ा दिखेगा, 201 inches तक का आपको इसके इंदर screen जो बड़ा लगने बाला है, मतलब you know feels very good in terms of quality अब एक Nebula app आती है, अगर आप उस Nebula app को use करते हो अपने phone में तो एक अलग टाइप का UI मिल जाता है तो और आपका experience बेटर हो जाता है और अपने phone को आप ऐसा trackpad भी उसकर सकते हो, ऐसा controller आप उसकर सकते हो, अब यह जो है मतलब वैसे तो काफी phone side में compatible है अब अगर आप से बात करता हूँ best experience की, तो मेरे personal experience में Samsung के phone side में सबसे सही ये काम करता है और Samsung में वैसे किया है जब आप उसको लगा हो तो बाए default को नेबूला बना सकते हो, अब यहां पर आपके पास में controls है, कुछ volume और इन बिल्ट speakers भी है, तो आपके कानों में सीधा होती है, जो बोस के आते हैं जो earphones होगर है, तो वैसा आपको यहां पर वो मिलेगा, experience, sunglasses दे किसी Mac से, क्योंकि Mac में क्या है, कि जैसी आपने इसको लगा है आपके पास मल्टिपल डेस्क्टॉप्स आप बना सकते हो, तो on the go, अगर आपको चाहिए productivity, और कही बर कहता है कि laptop पे इतना काम करना convenient नहीं है, या screen भी सब को दिख रहा है, whatever, ता बस उसमें connect करो, और यह पह अगर आपने तो बलता को, तो मतलब यह, इस बिल्ट नाइसली, तो ऐसा कुछ चीप नहीं लगता है, आपको यू फील लाइक, यह प्रीमियम, लेकिन इतना बल्की नहीं है, तो वो एक अच्छी बात है, और यह ऐसा करके यह चेंज हो राता है, यह देखो, यह देखो, कि यह इसका एंगल क्या जाएगा, आपके सिर के शेप के हिजाब से, और सबसे अच्छी बात है, वो है पोर्टिबिलिटी की, आपने इसको बंद किया, आप सोचो, मज़े की बात, कि आप कहीं ट्रावल कर रहे हो, आपने केवल यह रखा है, and you are just traveling, बड़े आराम से, तो आपने पड़ेंगे, अदर्वाइस, नॉर्मली भी कुछ-कुछ में support कर जाता है, यह, बैटरी का एजए टोली कोई हंजट नहीं है, brightness जो है, वो भी adequate है, 60 Hz को पर काम करते है, resolution जो है, वो भी ठीक-ठाक है, you know, it's full HD पर आये, तो मतलब, यह मुझे ठीक लग रहे है, मैं अब इसको और थोड़ा से use करूंगा वाइल ट्रावलिंग और फिर देखते है, experience कैसा रहता है, वैसे आप में से कुछ लोग जो है, वो भी सोच रहे होंगे कि यह आखिर कितना ज्यादा महेंगा है, इसकी price का है, तो आपल का Vision Pro है, वो 3,000 डॉलर का भी आता है, और बाकी बहुत सारे आपको VR का option मिल जाते हैं, फिर अगर बात करें PlayStation VR या और बाकी options, अपका HTC Vive हो गया है और कुछ भी, लेकिन यहाँ पर अच्छी बात है कि it is compatible across devices, तो मुझे लगता है कि शायद usability और ज्यादा easy हो जाएगी, और price जो है इसकी फिलाल US की है, $379, इंडिया की ब और मैं इसको खासकर से काम करने वाला हूं, यहाँ यूज करूँगा ट्रावलिंग में, लंबी-लंबी फ्लाइट में लगा के बैठो या, टेंशी नहीं है कि फ्लाइट में कौनसी मूवीज है, नहीं है, क्या है, आपको आपका iPad नी खोलना है, लैट्टॉप नी खोलना, तो मैं तो ऐसको ऐसे एंजोई करने वाला हूं, यहाँ आपसे मिलता हो अगले वीडियो में, तो आपकीजे वीडियो को लाइक और शेयर, I hope क्या आपको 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 पसंद आया होगा, that's it for this X-Real Air, तो आपको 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 आपको